हेलो जी, वेलकम बेक टू माई चैनल, कैसे हैं आप सब, तो आज मैं आपके साथ सेर करने वाली हूँ, काच्री की चटनी, ये देखिए, ये मैंने काच्री की चटनी बनाई है, और ये बहुत ही टेस्टी बनती है, स्वाद में मतलब इसका कोई जवाब नहीं है, तो चली हम बनाते हैं, काच्री की चटनी, काच्री की चटनी बनाने के लिए मैंने देखो काच्री आन दी है, अब ग्या करना है, इनको पानी से हमें अच्छे से दो लेना है, और दोने के बाद इसका छिलका उतार लेना है, इनका छिलका ऐसे उतार लेना है, सारी काच्रियों का हमें तेस्टी लगती है ऐसे करके मैं सारी कचरियों चिल्का उतार लेना है यह मैंने सारी कचरियों-चिल्का उतार लिया था और अंगों, prepareμ swings जो सुखी लाल मिर्चाती है नो वो डाल रही हो आप वैसे लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं आदी चमज मैंने डाल लिए इसमें नमक और आप साबूत धनिया भी डाल सकते हो मैंने इसमें डाल लिया धनिया का पाउडर और आप सारी चीजों को हमें पीस लेना है देखे मैं चटनी को पीस लिया है अच्छे से तो चली अब इसमें लगाते हैं हम छोंक ये चटनी में छोंक लगाने के लिए मैंने एक पैन लिया और पैन में डाले हैं मैंने एक बड़ा चमच सरसों का तेर और इसको अब हम गरम कर लेते हैं यह हमारा तेल गरम हो गया तो इसमें मैं डाल रही हूँ आधी चमच राई और आधा चमच जीरा अब मैंने इसमें चटनी डाल दिया है और चटनी को अच्छे से मिक्स कर देना है और बैस को करंदेना है बन्कूल लोज फ्लेल पर रखना है ऐग वाद चथनी कच्छे चला देना और या लिए का यह पआले़ फार लेतीं को तो काशें की चयत्नी होती बहुती टेस्टी बनती तो अगर आपको भी मेरी रेसीपी पसंद आती है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक वे सब्सक्राइब कीजिए ओके बाइबाइ थैंक यू गरम गरम पच्री की चट्टी ठंडी ठंडी लसी रोटी और खी